Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 29 अप्रैल 2024 और 29 अप्रैल 2024 से रिलेटेड करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी करंट अफेयर्स में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग करंट अफेयर्स में बहुत अच्छा सा रिस्पॉन्स दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, देश के सबसे बड़े खतरे लेवल छः से सुरक्षा के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट किस संगठन ने विकसित की है? Which organization has developed the bulletproof jacket of the country for protection against the highest threat level 6? First option है टाटा एडवांस सिस्टम्स ने, सेकेंड ऑप्शन है डीआरडीओ ने, थर्ड ऑप्शन है एनटीपीसी लिमिटेड ने, या फोर्थ ऑप्शन है इसरो ने। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, देश के सबसे बड़े खतरे लेवल छः से सुरक्षा के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट किस संगठन ने विकसित की है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, डीआरडीओ ने। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ की एक इकाई ने उच्चतम खतरे के स्तर छह से सुरक्षा के लिए देश में सबसे हल्का बुलेट प्रूफ जैकेट सफलतापूर्वक विकसित किया है। यह जैकेट एक नई डिजाइन दृष्टिकोण पर आधारित है, जहां नई प्रक्रियाओं के साथ नवीन सामग्री का उपयोग किया गया है। डीआरडीओ के रक्षा सामग्री और भंडार अनुसंधान और विकास प्रतिष्ठान कानपुर ने सात दशमलव छह दो गुणे चौवन आर पी आई गोला बारूद के खिलाफ सुरक्षा के लिए देश में सबसे हल्का बुलेट प्रूफ जैकेट सफलतापूर्वक विकसित किया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, सी डॉट और किस आईआईटी ने एआई का उपयोग करके फाइव जी और परे नेटवर्क से स्वचालित सेवा प्रबंधन के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? C dot and which IIT have signed an agreement for automated service management in five G and beyond network using AI. First option है आईआईटी गुवाहाटी, सेकेंड ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है आईआईटी मद्रास, फोर्थ ऑप्शन है आईआईटी जोधपुर।
बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D IIT Jodhpur. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। दूरसंचार विभाग के प्रमुख दूरसंचार अनुसंधान एवं विकास केंद्र सी डॉट और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान जोधपुर ने एआई का उपयोग करके 5G और उससे आगे के नेटवर्क में स्वचालित सेवा प्रबंधन के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। समझौते पर डॉट के टेलीकॉम टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड के तहत हस्ताक्षर किए गए हैं, जो कि किफ़ायती ब्रॉडबैंड और मोबाइल सेवाओं को सक्षम करने के लिए प्रौद्योगिकी डिजाइन, विकास, दूरसंचार उत्पादों के व्यवसायीकरण और समाधान में शामिल घरेलू कंपनियों और संस्थानों को वित्त पोषण सहायता प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का कौन सा संस्करण नई दिल्ली में शुरू हुआ? Which edition of the International Conference on Disaster Resilience Infrastructure began in New Delhi? First option है थर्ड, सेकेंड ऑप्शन है फोर्थ, थर्ड ऑप्शन है फिफ्थ और फोर्थ ऑप्शन है सिक्स्थ। बताइएगा फ्रेंड्स, आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का कौन सा संस्करण नई दिल्ली में शुरू हुआ है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी सिक्स्थ शुरू हुआ है। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का छठा संस्करण नई दिल्ली में शुरू हो गया है। सम्मेलन का विषय है अधिक लचीले कल के लिए आज निवेश करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेहतर कल के लिए ऐसे बुनियादी ढांचे में निवेश के महत्व को व्यक्त किया जो आपदाओं का सामना कर सकें। नई बुनियादी ढांचा परियोजनाओं और आपदा के बाद पुनर्निर्माण प्रयासों दोनों में लचीलापन को शामिल करने की आवश्यकता है। इसके अलावा ऐसी दुनिया में जहां आपदाओं की कोई सीमा नहीं होती, उन्होंने राष्ट्रों के बीच सामूहिक लचीलेपन की आवश्यकता पर जोर दिया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हरित ऊर्जा लक्ष्यों और भारत की कार्बन तटस्थ आकांक्षाओं का समर्थन करने के लिए किस कंपनी ने इंडस टावर्स लिमिटेड के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? Which company has signed an MOU with Indus Tower Limited to support green energy goals and India's carbon neutral aspirations? First option है रिन्यू पावर, सेकेंड ऑप्शन है टीपी रिन्यूएबल माइक्रोग्रिड, थर्ड ऑप्शन है JSW energy, fourth option है एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number D, NTPC green energy limited. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड और इंडस टावर्स लिमिटेड ने हरित ऊर्जा लक्ष्यों और भारत की कार्बन तटस्थता आकांक्षाओं का समर्थन करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। सहयोग का उद्देश्य सौर, पवन और ऊर्जा भंडारण समाधान सहित ग्रिड से जुड़ी नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं को संयुक्त रूप से विकसित करना है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है friends, S I P R I report के अनुसार 2023 में सैन्य खर्च के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान था? According to the S I P R I report, what was India's rank in the world in terms of military spending in 2023? First option है थर्ड, सेकंड ऑप्शन है फोर्थ, थर्ड ऑप्शन है फिफ्थ और फोर्थ ऑप्शन है सिक्स्थ। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, S I P R I report के अनुसार 2023 में सैन्य खर्च के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान था? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, फोर्थ स्थान था। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। Stockholm International Peace Research Institute की रिपोर्ट के अनुसार संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन और रूस के बाद 2023 में भारत दुनिया में चौथा सबसे बड़ा सैन्य खर्च करने वाला देश था। 2023 में सेना पर भारतीय खर्च तिरासी दशमलव छः बिलियन डॉलर था। 2022 में भी भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा सैन्य खर्च करने वाला देश था। भारत सरकार ने हाल के वर्षों में अपने सैन्य खर्च में वृद्धि की है। 2024-25 के अंतरिम केंद्रीय बजट में भारत सरकार ने रक्षा खर्च के लिए 6.21 लाख करोड़ रुपए आवंटित किए। आवंटन पिछले वर्ष के संशोधित अनुमान से थोड़ा कम था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म रेजर पे ने किस पेमेंट्स बैंक के साथ साझेदारी में अपना स्वयं का यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस इंफ्रास्ट्रक्चर या यूपीआई स्विच लॉन्च किया है?
Digital payments platform Razorpay has launched its own unified payments interface infrastructure और UPI switch in partnership with which payment bank? First option है Airtel payment bank, second option है India post payment bank, third option है फिनो पेमेंट बैंक या फोर्थ ऑप्शन है पेटीएम पेमेंट बैंक। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Airtel payment bank. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म रेजर पे ने एयरटेल पेमेंट बैंक के साथ साझेदारी में अपना स्वयं का यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस इंफ्रास्ट्रक्चर या यूपीआई स्विच लॉन्च किया है। कंपनी अब एयरटेल पेमेंट्स बैंक को अपनी यूपीआई स्विच सेवा प्रदान करेगी, जिससे वह पेमेंट्स बैंक के प्लेटफॉर्म पर यूपीआई लेन देन का प्रबंधन कर सकेगी। समाधान प्रति सेकंड दस हजार लेन देन तक संभाल सकता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अप्रैल 2024 में किस कंपनी ने अपना उद्घाटन यात्रा केंद्रित कोर क्रेडिट कार्ड माइल्स पेश किया है? Which company has introduced its inaugural travel centric core credit card miles in April 2024? First option है SBI card, second option है वीजा, थर्ड ऑप्शन है मास्टर कार्ड या फोर्थ ऑप्शन है रूपे। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, अप्रैल 2024 में किस कंपनी ने अपना उद्घाटन यात्रा केंद्रित केंद्रित कोर क्रेडिट कार्ड माइल्स पेश किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A SBI card. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। एसबीआई कार्ड ने अपना पहला यात्रा केंद्रित core credit card SBI card miles पेश किया। कार्ड व्यापक यात्रा लाभों का वादा करता है, जिसमें ट्रैवल क्रेडिट को एयर माइल्स और होटल पॉइंट्स में बदलना, सभी यात्रा बुकिंग पर बढ़े हुए पुरस्कार और हवाई अड्डे के लाउंज तक पहुंच शामिल है। बैंक ने Air Vistara, Air India, SpiceJet और IHG hotels and resorts जैसे 20 से अधिक अग्रणी एयरलाइन और होटल ब्रांडों के साथ साझेदारी की है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने 3 मई 2024 से कितने वर्ष के लिए आरबीआई के डिप्टी गवर्नर टी रविशंकर की पुनर्नियुक्ति को मंजूरी दे दी है? The appointments committee of the cabinet has approved the reappointment of RBI deputy governor T Ravishankar for how many years from May 3 2024? First option है 1 ईयर, सेकेंड ऑप्शन है 2 ईयर, थर्ड ऑप्शन है 3 ईयर या फोर्थ ऑप्शन है 4 ईयर। बताइएगा फ्रेंड्स, कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने 3 मई 2024 से कितने वर्ष के लिए आरबीआई के डिप्टी गवर्नर टी रविशंकर की पुनर्नियुक्ति को मंजूरी दे दी है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number A 1 year के लिए। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने इस साल 3 मई से एक साल के लिए आरबीआई के डिप्टी गवर्नर टी रविशंकर की पुनर्नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से अर्थशास्त्र में दर्शन शास्त्र में मास्टर डिग्री रखने वाले शंकर को मई 2021 में 3 साल के लिए आरबीआई का डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया गया था। मई 2021 में डिप्टी गवर्नर के पद पर पदोन्नत होने से पहले वह आरबीआई के कार्यकारी निर्देशक थे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अप्रैल 2024 में प्रबोवो सुबियांतो को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? Prabowo Subianto has been elected president of which country in April 2024? First option है इंडोनेशिया, सेकेंड ऑप्शन है मालदीव, थर्ड ऑप्शन है भूटान, फोर्थ ऑप्शन है मॉरिशस। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, अप्रैल 2024 में प्रबोवो सुबियांतो को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए इंडोनेशिया का। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। इंडोनेशिया के चुनाव आयोग ने औपचारिक रूप से प्रबोवो सुबियांतो को राष्ट्रपति निर्वाचित घोषित कर दिया, जब देश की सर्वोच्च अदालत ने दो हारे हुए राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों द्वारा उनकी शानदार जीत के लिए दर्ज की गई चुनौतियों को खारिज कर दिया। सुबियांतो जो वर्तमान में रक्षा मंत्री हैं, इन्होंने अट्ठावन दशमलव छह परसेंट वोटों या छियानवे मिलियन से अधिक मतपत्रों के साथ चुनाव जीता है, जो अन्य दो उम्मीदवारों में से किसी एक को प्राप्त वोटों से दो गुने से भी अधिक है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अप्रैल 2024 में किस कंपनी ने एक हल्का कृत्रिम बुद्धिमत्ता model P H I three minute launch किया है? In April 2024 which company has launched Phi three minute a light weight artificial intelligence model? First option है माइक्रोसॉफ्ट, सेकेंड ऑप्शन है एप्पल, थर्ड ऑप्शन है इंफोसिस या फोर्थ ऑप्शन है गूगल। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए माइक्रोसॉफ्ट। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। माइक्रोसॉफ्ट ने P H I three minute launch किया है, जो एक स्वतंत्र रूप से उपलब्ध हल्का छोटा भाषा एआई मॉडल है। कंपनी की योजना इसी पैमाने पर दो अन्य मॉडल जारी करने की है। यह मॉडल ओपन एआई के जीपीटी फोर टर्बो जैसे अन्य हैवीवेट बड़े भाषा मॉडल की तुलना में सरल और सस्ता है। यह माइक्रोसॉफ्ट द्वारा अब तक जारी किया गया सबसे छोटा मॉडल है और इसे स्थानीय रूप से चलाया जा सकता है, जिसका अर्थ है कि इसे इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता के बिना स्मार्टफोन पर मुफ्त में चलाया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी हो और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।